National Family Health Survey के रिपोर्ट के अनुसार पूरे विश्म में 60 मिलियन बाल विवा होते हैं जिसमें से 40 प्रतिशत भारत में होते हैं वहीं देश में सबसे ज्यादा बाल विवा वेस्ट बेंगॉल, बिहार, राजस्थान, जारखंड, उत्तरप्रदेश, मद्ध्रदेश, आंदरप्रदेश और करनाटक में होते हैं अगर ओफिस पे काम करने के दौरान बेटियों के साथ सेक्शूल हरास्मेंट की बात करें तो 2021-23 के नैशनल कमीशन फॉर विमेन की 20 जुलाई 2023 को जारी एक रिपोर्ट के अनुसार सेक्शूल असॉल्ट के मामले में उत्तरप्रदेश सबसे उपर है जहां 279 मामले हैं तो वहीं दिल्ली दूसरे नमबर पर है चलिए अब कुछ कानूनों पर नजर डालते हैं अगर कोई व्यक्ती महिला की फोटो के साथ अब हदरिता करके उसे सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दे तो अनुछेद 354 के तहद अपराधी को 1-5 साल तक की सजा का प्राबधान है अगर धारा 354 ए की बात करें तो इसमें किसी पुरुष द्वारा बिना किसी महिला के इजाज़त के उसके साथ शारिरिक संबंध बनाने की मांग करना महिला के शरीर पर किसी भी तरह की टिपपनी करना या फिर महिला के बिना इजाज़त के उसे फोन में अश्लील वीडियो दिखाने की कोशिश करना ये सब sexual harassment के अंतरगत ही आते हैं अगर किसी महिला को न्याइ नहीं मिलता है तो वह समविधान के अंतरगत अनुछेद 32 एवं 226 के तहट सुप्रीम कोट और हाई कोट में न्याय के लिए अपील कर सकती है महिलाओं के साथ सबसे ज्यादा घटनाएं कारिस्थल पर होती है यहां तक कि बेटियां अपने घरों में भी सुरक्षित नहीं है कई ऐसे मामले भी दर्ज किये जा चुके हैं जहां पिता ने ही बेटी का यौन सोशन कर डाला हालिया घटना क्रम पर नजर डालें तो मनिपुर की घटना समेत उजैन रेप कांड भी दिल दहला देने माला है इसमें कोई दोराय नहीं है कि बेटियों को सिक्षा के शेत्र में लगातार प्रगती मिल रही है वहीं सरकार द्वारा प्रयास भी किये जा रहे है आपको बता दें कि महराश्ट सरकार ने कल ही बेटियों के लिए एक लेक लड़की नाम से योजना जारी किये है यानि प्यारी बेटी के नाम से ये स्कीम इसके तहत बेटी के नाम 5,000 रुपे जन्म के साथ ही दिये जाएंगे इसके अलावा कक्षा एक में नामंकन के साथ ही उसे 6,000 रुपे मिलेंगे 18 वर्ष पूरे होने तक 75,000 रुपए बेटियों को प्रदान किये जाएंगे मद्ध प्रदेश में लाडली पहना योजना और लाडली लक्षमी योजना तो वहीं देश में सुकन्या समरिद्धी योजना और बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ योजना शामिल हैं इस बार International Girl Child Day की थीम है Invest in Girls Rights, Our Leadership, Our Wellbeing तो चलिए इस अंतराश्ट्रिय बाली का दिवस पर बेटियों को कोसने की बजाएं उनकी उपस्थिती पर स्वयम को गौरवानवित महसूस करें और उनका होसला बढ़ाएं